नमस्कार, स्वागत है आपका NEWZ World India में। नजर डाल लेते हैं खास खबरों पर। दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत इन दिनों शीतलहर की चपेट में है। दिल्ली में आज सीजन की सबसे ठंडी सुबह दर्ज की गई। दिल्ली के सफदरजंग सेंटर पर आज न्यूनतम तापमान 3.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो सामान्य से 4 डिग्री कम है। बता दें कि इससे पहले इस मौसम में न्यूनतम तापमान 3.4 डिग्री तक दर्ज किया जा चुका है। बुधवार को भी हड्डियां गला देने वाली ठंड ने परेशान किया। ठंड बढ़ने के कारण न्यूनतम तापमान सामान्य से 3 डिग्री कम 3.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। गौरतलब है कि मौसम विभाग ने पहले ही अनुमान लगाया था कि नए साल से एक दिन पहले न्यूनतम तापमान 3 डिग्री तक पहुंच सकता है। इसका मुख्य कारण है कि मैदानी इलाकों में शुष्क और बर्फीली हवाएं चल रही हैं। बुधवार को न्यूनतम तापमान के साथ साथ अधिकतम तापमान में भी गिरावट देखी गई। अधिकतम तापमान सामान्य से 4 डिग्री कम 16.4 डिग्री सेल्सियस व न्यूनतम तापमान सामान्य से 3 डिग्री कम 3.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। सरकार ने फास्टैग की डेडलाइन को लेकर वाहन मालिकों को थोड़ी राहत दी है। अब देश भर में सभी चार पहिया वाहनों के लिए फास्टैग की डेडलाइन 15 फरवरी 2021 तक बढ़ा दी गई है। इससे पहले एनएचएआई की ओर से कहा गया था कि 1 जनवरी से कैश टोल कलेक्शन बंद हो जाएगा, लेकिन अब इसकी समय सीमा बढ़ा दी गई है। फास्टैग को 1 दिसंबर 2017 के बाद से नए चार पहिया वाहनों के लिए रजिस्ट्रेशन के समय ही अनिवार्य कर दिया गया था। इस पूरे फैसले को लागू करने के लिए सरकार ने केंद्र मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी में संशोधन किया था। अब तक 2 करोड़ 20 लाख से ज्यादा फास्टैग आवंटित किए गए हैं। एक्सपर्ट्स का मानना है कि कोविड 19 के कारण लोग कॉन्टैक्टलेस ट्रांसफर में ज्यादा यकीन रख रहे हैं। 24 दिसंबर को पूरे देश भर में फास्टैग का बम्पर ट्रांजैक्शन हुआ। एनपीसीआई ने बताया कि एनईटीसी प्रोग्राम के तहत ये पहली बार हुआ था जब एक दिन में फास्टैग से 80 करोड़ रुपए से ज्यादा का टोल कलेक्शन हुआ। 24 दिसंबर 2020 को एक दिन में 50 लाख से ज्यादा का फास्टैग ट्रांजैक्शन हुआ। केरल की पिनराई विजयन सरकार ने केंद्र सरकार द्वारा पारित 3 कृषि कानूनों के खिलाफ गुरुवार को विधानसभा का विशेष सत्र बुलाया है। सत्र में मुख्यमंत्री ने कृषि कानूनों के खिलाफ प्रस्ताव पेश किया। इस प्रस्ताव को कांग्रेस सहित विपक्षी दलों ने अपना पूरा समर्थन दिया। विधानसभा में प्रस्ताव पारित होने के बाद मुख्यमंत्री ने कहा कि किसानों की वास्तविक चिंताओं को दूर किया जाना चाहिए और केंद्र को तीनों कृषि कानूनों को वापस लेना चाहिए। इससे पहले प्रस्ताव पेश करते हुए राज्य के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने कहा, वर्तमान स्थिति यह स्पष्ट करती है कि यदि किसानों का आंदोलन जारी रहा तो यह केरल को गंभीर रूप से प्रभावित करेगा। इस बात में कोई संदेह नहीं है कि अगर अन्य राज्यों में खाद्य पदार्थों की आपूर्ति बंद हो जाती है तो केरल में भुखमरी हो जाएगी।
प्रस्ताव में कहा गया कि देश एक कठिन परिस्थिति से गुजर रहा है और आंदोलनकारी किसानों के साथ खड़ा होना राज्य सरकार का कर्तव्य है। प्रस्ताव में यह भी कहा गया कि आंदोलन खराब मौसम के बीच हो रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा, तीनों कानून केवल बड़े कॉरपोरेट घरानों की मदद करेगा। कांग्रेस और अन्य सभी दलों ने प्रस्ताव का समर्थन किया है। कांग्रेस के उपनेता केसी जोसेफ ने सदन बुलाने की अनुमति देने में देरी के लिए राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान की आलोचना की। भाजपा के एकमात्र विधायक ओ राजगोपाल भी सत्र में भाग ले रहे हैं। कृषि कानून के खिलाफ प्रस्ताव पेश करने के लिए यह एक दिन का विशेष सत्र बुलाया गया है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार मैचों की टेस्ट सीरीज के दो मुकाबले खेले जा चुके हैं। दोनों ही टीमें एक एक मुकाबले जीतकर सीरीज में बराबरी पर हैं। हालाँकि बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में खिलाड़ियों का चोटिल होना और सीरीज से बाहर होने का क्रम जारी है। इसी कड़ी में भारतीय टीम के एक और तेज गेंदबाज उमेश यादव भी चोटिल होकर सीरीज से बाहर हो गए हैं। उमेश के बाहर होने के बाद अब सिडनी में होने वाले तीसरे टेस्ट मैच में भारतीय टीम प्रबंधन शार्दुल ठाकुर को उतारा जा सकता है। सूत्रों के मुताबिक मांसपेशी की चोट के कारण तीसरे टेस्ट से बाहर हुए उमेश चौथा टेस्ट भी नहीं खेल सकेंगे और रिहैबिलिटेशन के लिए घर लौटेंगे। बोर्ड के एक सूत्र ने बताया, टी नटराजन के प्रदर्शन से सभी रोमांचित हैं, लेकिन हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि उन्होंने तमिलनाडु के लिए एकमात्र प्रथम श्रेणी मैच खेला है। वहीं शार्दुल मुंबई के लिए लगातार घरेलू क्रिकेट खेलते आए हैं। शार्दुल बदकिस्मत हैं कि वेस्टइंडीज के खिलाफ अपने पहले टेस्ट में उन्हें चोट के कारण बिना एक भी ओवर खेले बाहर होना पड़ा। बता दें कि उमेश यादव से पहले अनुभवी गेंदबाज मोहम्मद शमी भी चोट की वजह से सीरीज से बाहर होकर भारत लौट चुके हैं। मुख्य कोच रवि शास्त्री, कप्तान अजिंक्य रहाणे और और गेंदबाजी के कोच भारत अरुण सिडनी पहुँचने के बाद इस पर फैसला लेंगे। शार्दुल ने अभी तक बासठ प्रथम श्रेणी मैचों में 206 विकेट लिए हैं। उन्होंने छह अर्धशतक भी जमे हैं। सीमित ओवरों में क्रिकेट में भारत के लिए खेलते हुए भी वे अच्छे बल्लेबाज के तौर पर उभरे हैं। फिलहाल खास खबरों में इतना ही। जुड़े रहिए NEWZ World India के साथ। धन्यवाद।